आप सभी दर्शकों का स्वागत है इस नई वीडियो में, जहां हम सीखेंगे भी और पैसे भी कमाने की कोशिश करेंगे। आइए चलकर जानें fundamental analysis for H D F C A M C asset management company. ये कंपनी बहुत ही अच्छी कंपनी है और one of the best and the biggest asset management company है इंडिया की। अगर इसमें बात करें हम इसकी कंपनी के स्पेशली स्पेशलिटी जो है, इनके पास चालीस से ज्यादा different type of options available है आपके पास में, पचास से ज्यादा डिफरेंट डिफरेंट स्कीम्स हैं अलग अलग तरीके की, और इनके जो एसेट क्वालिटी है वो करीब करीब तीन दशमलव आठ दो लाख करोड़ के एसेट हैं इनके पास में। तो काफी हैवी हेल्दी बैलेंस शीट है इनके पास में। और अगर हम देखें कि इनकी जो वैल्यूएशन है वो भी बहुत अच्छी है और जो इनकी स्कीम चलती है वो भी काफी अच्छी है। एक मिनट के लिए जरा इनकी वेबसाइट को देखते हैं तो आपको बताएंगे कि इनके पास में इतने सारे ऑप्शन अवेलेबल हैं आपके पास में करने के लिए। देखिए अब आपको दिखाते हैं यहाँ पर इनकी वेबसाइट पर हम देखें तो इनके पास में वेल्थ क्रिएशन के अंदर दस से ज्यादा स्कीम है, टैक्स सेविंग के अंदर बीस से ज्यादा स्कीम है, चिल्ड्रन फंड के अंदर दस से ज्यादा स्कीम है, रिटायरमेंट प्लानिंग के अंदर दस से ज्यादा स्कीम है और रेगुलर इनकम के अंदर भी बीस से ज्यादा स्कीम है। तो आपको जो जरूरत है उसके बेसिस पर इन्होंने अपने सेगमेंटेशन बनाए हुए हैं और उसके बेसिस पर आप अपना जो भी म्यूचुअल फंड चूज करना है उसको चूज कर सकते हैं। तो इसके रेफरेंस में अगर आप स्पेशली कोई चाइल्ड के गिफ्ट कर रख रहे हैं, कोई अर्ली एज में आप उसको शुरू करते हैं और उसके बाद में आप let's say study time पे या शादी के टाइम पे वो पैसा विड्रॉ करना चाहते हैं, तो वो सब स्कीम इनके पास में अवेलेबल है। टाइम बेस्ड एक्टिविटी आप कर सकते हैं और देख सकते हैं कि कितने टाइम के बाद कितना पैसा उनको मिलेगा। तो सारी कैलकुलेशन करके आपको दिखा देंगे। इनके पास बोथ एंड्रॉयड एंड आईओएस की ऐप है, तो अपना सारा ट्रांजैक्शन आप वहां पे देख सकते हैं। और अगर आपको कोई भी क्वेश्चन है तो उसके साथ में उनके फोन नंबर अवेलेबल है जिसके थ्रू आप उनको कॉन्टेक्ट कर सकते हैं और अवाई डायरेक्ट वेब चैट भी कर सकते हैं इनके साथ में। अब इनकी अगर हम वैल्यूएशन की बात करें तो इनका जो प्राइस फ्राइडे को बंद हुआ था वो करीब करीब दो हजार चार सौ अट्ठारह रुपए का बंद हुआ था बी एस ई पर। और इसकी अगर मार्केट कैप की बात की जाए तो ये मार्केट कैप करीब इक्यावन हजार करोड़ की मार्केट कैप है, बहुत हेल्दी मार्केट कैप है। और अगर पी की बात करें तो इसका पी चालीस के आसपास है, जबकि इंडस्ट्री का पी अट्ठाईस के आसपास। समझ सकते हैं इंडस्ट्री लीडर है डेफिनेटली अपने अपने आप में। मार्केट लॉट एक है अगर आप, और इसकी फेस वैल्यू पांच रुपए की है। डिविडेंड की दृष्टि से इतना ज्यादा अच्छा नहीं है, डिविडेंड यील्ड सिर्फ एक दशमलव एक छह प्रतिशत है और डिविडेंड छप्पन पांच सौ साठ प्रतिशत है, क्योंकि वैल्यूएशन पांच रुपए के अगेंस्ट दो सौ दो हजार चार सौ अट्ठारह की है, बहुत ज्यादा वैल्यूएशन है। और समझिए इसका रीजन क्यों वैल्यूएशन का है, क्योंकि ये बहुत ही अच्छी एसेट कंपनी है, अपने कस्टमर की नीड को जानती है, उसके बेसिस पर उन्होंने अपने प्रोडक्ट को डिजाइन किया हुआ है ताकि कस्टमर एक बार आएगा तो कोई ना कोई तो स्कीम खरीद के जाएगा ही जाएगा। अब इनकी अगर क्वार्टर जून एंड वाले क्वार्टर की बात की जाए तो इनकी जो सेल्स थी वो चार सौ ग्यारह करोड़ की सेल्स थी वर्सेस अगर मार्च का देखा जाए तो चार सौ छिहत्तर करोड़ की सेल्स के कंपैरिजन में। और इनकी अदर इनकम जो हुई है वो करीब करीब उन्यासी करोड़ की है, जहां की पिछली बार वो कोई नहीं थी, वो नेगेटिव है बल्कि इनफैक्ट। तो इससे टोटल जो उनका प्रॉफिटेबिलिटी बढ़ा है वो प्रॉफिटेबिलिटी हो गया है तीन सौ दो करोड़ का कंपेयर टू दो सौ उनचास करोड़ के। तो काफी अच्छा हेल्दी रिजल्ट दिखाया है, इवन दो सेल्स कम हुई है पर अदर इनकम बढ़ गई है और एक्सपेंस को थोड़ा कंट्रोल करने के बाद में इन्होंने अच्छा रिजल्ट दिखाया है। करीब करीब आपका सत्रह परसेंट का अप मूव दिखाया है, ढाई सौ से तीन सौ दो का, तो करीब अट्ठारह बीस परसेंट के आसपास का इन्होंने अप मूव दिखाया। बहुत अच्छा रिजल्ट दिखाया, जैसी उम्मीद थी उससे अच्छा रिजल्ट इन्होंने दिखाया अपना। अगर बात करें प्रमोटर स्टेक होल्डर की तो तिहत्तर परसेंट स्टेक प्रमोटर के पास है और एफ I I लगातार अपना होल्डिंग बढ़ा रहे हैं इसमें। देखिए पांच प्रतिशत से आठ प्रतिशत, आठ प्रतिशत से दस प्रतिशत, तो बहुत अच्छा पैटर्न है एफ I I के लिए। इसका मतलब ये कोई तो ऐसा है इसके अंदर जो एफ I I को पसंद आ रहा है। और अदर्स के पास में हमारे पास सिर्फ अभी नो ही है रिटेलर के पास में, तो हम लोग अभी यहाँ पे कमजोर हैं। आपको अगर अच्छी कंपनी ढूंढनी है तो ये एक बहुत अच्छी कंपनी है जो आगे के लिए एफ I I की बहुत डार्लिंग बनने वाली है और इसके साथ में ये लॉन्ग टर्म के लिए बहुत अच्छी कंपनी रहेगी आपके रेफरेंस में। दोस्तों अगर इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा, बहुत मेहनत लगती है टीम को रिसर्च करके आपके पास वीडियो बनाने के लिए। Please consult your financial adviser before investing and trading. अब अगर जरा हम इसका टेक्निकल लेवल पर एनालिसिस करें तो हम देखेंगे कि इसका कितना टारगेट हो सकता है और क्या इसकी संभावनाएं बन सकती हैं आगे चलकर। तो पहले लॉन्ग टर्म का चार्ट देख लेते हैं। इसका लॉन्ग टर्म में ये अपवर्ड चैनल की तरफ फर्स्ट चला हुआ था। अगर आप देखें तो यहाँ से अपवर्ड जर्नी शुरू की इसने जानी और इसके बाद में ये पहुंचकर मार्च से पहले जो कोविड का सिचुएशन था उसमें उसने जर्नी को ब्रेक कर दिया यहाँ पे और नीचे गिरा और उसके बाद में अभी थोड़ा कंसोलिडेशन फेज चल रहा है। हम देखेंगे टेक्निकल पैरामीटर पर इस कंसोलिडेशन को कैसे इंटरप्रेट करेंगे और कहां पे इसकी खरीदने की संभावना बनेगी। सबसे पहले अगर हम इसका फिबोनाची आर्च रिट्रेसमेंट का देखें कितना टारगेट होना चाहिए पहला, तो पहला जो ऑब्जेक्टिव है इसका दो हज़ार छह सौ अठहत्तर का है, जो उसने दो बार टच किया पर उसके बाद में अभी नीचे की ओर थोड़ा प्रेशर लग रहा है कि नीचे की तरफ को जाने की कोशिश कर रहा है। दूसरा जो इसका एक बार अगर ये इसके ऊपर चला जाता है तो जहां तक उम्मीद है इस बार ये दो हज़ार आठ सौ पचानवे को या दो हज़ार नौ सौ को क्रॉस करके ही मानेगा। तो बहुत अच्छा आउटब्रेक होगा अगर ये ऊपर की तरफ को जाएगा। हम देखेंगे कहां नीचे जा सकता है और कहां तक ये ऊपर भी जा सकता है। दोस्तों अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। हमारे पास तीन सौ से ज्यादा वीडियो हैं अभी जिसमें हमने डिफरेंट डिफरेंट एनालिसिस किए हैं और आपको जो भी क्वेश्चन होगा, अगर आपका कोई रिकमेंडेशन है जिसके ऊपर आप वीडियो बनाना चाहते हैं, हम हम we are happy to do that. आप कमेंट बॉक्स में डालिए, हम अपना बैकलॉग क्लियर करते रहेंगे। यहाँ पर आपको मोटिवेशन वीडियो मिलते हैं, उसके साथ में लेटेस्ट स्टॉक बेस्ड इंफॉर्मेशन मिलती है और इसके साथ में आपको जो भी कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए वो आपको मिलेगी तथा एजुकेशन वीडियो भी मिलेगा आपको यहाँ पर।
अब अगर हम बात करें इसका वन डे चार्ट की, तो इसने एक वेज पैटर्न बनाया हुआ है, फ्लैग टाइप से बनाया हुआ है, जो उसका रेंज जो है नैरो होता जा रहा है। तो ये अच्छा कंसोलिडेशन है। अब इससे पता क्या लगता है कि अगर ये नीचे गिरेगा तो हो सकता है इसमें थोड़ी नमी बरकरार रहे, पर उम्मीद ये भी है कि अगर ये ऊपर जाने लगेगा तो इसका अप मूवमेंट बहुत तेजी से ऊपर के रेजिस्टेंस को टच करने की कोशिश करेगा। तो अच्छा पैटर्न है, बहुत अच्छा देखने की जरूरत है इसको। अगले चार पांच दिनों में हम वीडियो बनाते रहेंगे तो आपको बताते रहेंगे इसको क्या करना है। एक पैरामीटर होता है सुपर ट्रेंड, अगर आपको यूज करते हैं तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं यूज करते तो उसको यूज कर सकते हैं। ये आपको जनरली ट्रेंड बताता है कि क्या ट्रेंड चल रहा है। तो इसका करीब करीब इक्कीस बीस इक्कीस जून से इसने सेल का सिग्नल दिया है और तब से इसको सेल सिग्नल मेंटेन किया हुआ है अभी तक। तो लग रहा है कि कुछ अभी नमी बरकरार रहेगी जब तक ये दो हज़ार पाँच सौ पचपन को क्रॉस नहीं करता ऊपर की तरफ जाने के लिए। तो ये अलग पैरामीटर है जिससे आप पता लगा सकते हैं। अब जरा हम निफ्टी का कारोबार देख लेते हैं, कैसा निफ्टी का कारोबार हुआ, क्योंकि डायरेक्टली निफ्टी से डिपेंडेंट होता है इसका ये। तो मार्केट न्यूट्रल, कभी बीस पॉइंट ऊपर गया, कभी चालीस पॉइंट नीचे गया और बंद होते होते अट्ठाईस पॉइंट इसने बंद किया है। वहीं पे अगर आप देखें तो H D F C bank करीब करीब एक पॉइंट छह परसेंट ओवरऑल बंद, नेगेटिव बंद हुआ है। यहां पर दिक्कत ये हो रही है कि अगर हम बैंक निफ्टी का देखें तो बैंक निफ्टी ने भी कारोबार सिमिलर किया, पर बंद होते होते वो केवल छह पॉइंट पर डाउन हुआ, बंद हुआ। दिक्कत यह है कि पिछले वीकेंड पे आर बी आई गवर्नर ने बोला है कि यहाँ पर जो एसेट क्वालिटी है वो खराब होने वाली है। G N P A, gross non performing asset, जो करंटली आठ परसेंट के आसपास है वो बारह परसेंट हो सकता है, और उन्होंने यहाँ तक गए कि ये हो सकता है कि चौदह परसेंट तक चला जाए स्ट्रेस जोन में अगर गए तो। तो अगर ऐसा होता है तो सारे एसेट जो कंपनीज हैं उन पे थोड़ी प्रेशर आएगा कैश विड्रॉ करने के लिए, तो H D F C A M C पे भी थोड़ा प्रेशर आ सकता है। तो हो सकता है ये थोड़ा नीचे का रुख रखे आगे के आने वाले टाइम में। वो बहुत अच्छा मौका होगा आपको वहां पे एसेट वैल्यू बनाने के लिए, बहुत अच्छी कंपनी है लॉन्ग टर्म के लिए। पर हम ये कह रहे हैं कि हो सकता है जैसा बैंकिंग सेक्टर थोड़ा नेगेटिव चल रहा है उसके हिसाब से इसकी भी थोड़ी प्रेशर आए और ये भी थोड़ा नीचे को जाए। अब अगर हम इसका पंद्रह मिनट का चार्ट देखें तो देखिए, आप इसको हम जरा जूम कर देते हैं तो आपको आराम से समझ में आएगा हम क्या दिखाना चाह रहे हैं यहाँ पर। तो अगर पंद्रह मिनट का चार्ट देखेंगे तो जैसा निफ्टी और बैंक निफ्टी नीचे रहा, पर इसने यहां से कुछ डिमांड जोन दिखाई दी, दो तीन आठ आठ की डिमांड दिखाई दी, और उसके बाद से वो कभी इसके नीचे नहीं आया और हायर लोज हायर हाइज बनाता चला गया। तो बहुत अच्छा पैटर्न है, हो सकता है दो तीन नौ ज़ीरो के आसपास इसकी अच्छी डिमांड है, यहां से नीचे ना गिरने दिया जाए इसको। हम इसको ऑब्जर्व करेंगे वेरी क्लोजली ताकि ये पैटर्न जो बन रहा है उसको देख के हम बता सकें आगे क्या चल रहा है। अभी के हिसाब से सिर्फ इतना कह सकते हैं कि ये जो फ्लैग पैटर्न बना है अगर वो ब्रेक करता है या तो ऊपर या नीचे, उसके बाद मोमेंटम काफी तेजी से चलेगा। यहाँ बहुत अच्छा उसने कंसोलिडेशन किया है करीब अप्रैल से।
I am sorry, करीब अप्रैल से जुलाई एंड तक इसने पूरा कंसोलिडेशन किया है। एक रेंज में घूम रहा है, दो हज़ार सात सौ से दो हज़ार चार सौ के आसपास की रेंज है, मोटा मोटा बोले तो तो तीन सौ पॉइंट की रेंज में बहुत अच्छी तरह से कंसोलिडेट किया है इसने। तो उम्मीद यह है, जैसे वॉल्यूम के हिसाब से भी देख रहे हैं तो आप अगर यहाँ पर इस वॉल्यूम को देखें वॉल्यूम पैरामीटर से, तो यहाँ पर यह अच्छा वॉल्यूम बना रहा है, जिससे पता लग रहा है कि ये शेयर ऊपर जाने की तैयारी करने की कोशिश कर रहा है कंसोलिडेशन पे। अब हम आपको लेवल्स बताते हैं जहां पर आपको खरीद सकते हैं। तो जो सबसे पहला लेवल आपको खरीदना है, हम हमेशा बोलते हैं अपने दर्शकों को तीन ट्रांचेस में खरीदिएगा ताकि आपकी एवरेज कॉस्ट कम रहे। सबसे पहला क्वांटिटी जो आप खरीद सकते हैं वो तेईस हजार दो हजार तीन सौ पचपन पे, two thousand three hundred fifty five around that level you can buy the first quantity. The second quantity which you need to buy is two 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 two. जी हाँ, फोर टाइम्स टू, ये यहाँ पे आपका दूसरा लेवल है, इसके आसपास आपको दूसरा लेवल पे खरीद सकते हैं। और तीसरा जो हम राउंड फिगर बताएंगे वो है करीब दो हज़ार के आसपास। दो हज़ार पे आप खरीदने की तीसरी क्वांटिटी रखिए। हो सकता है दो हज़ार आप कभी ना आए, ये भी हो सकता है। अच्छी बात है आपके लिए, आपके पास ऑलरेडी दो लोट आ चुके हैं और फिर अप मूव इसने शुरू कर दे तो आप प्रॉफिटेबिलिटी रहेंगे उस टाइम पे। पर हमेशा अपना स्टैगर्ड मैनर में रखिए कॉस्ट करना, ताकि आपके पास कैश रहे और आपको जब डिप्लॉय करना पड़े तो आपके पास पैसे रहे हों उसको डिप्लॉय करने के लिए। अब अगर इसका अप मूव देखें तो अपवर्ड जर्नी इसकी सबसे पहला रेजिस्टेंस जो इसको लगेगा वो two thousand eight hundred twenty two का लगेगा। अगर इसने इसको क्रॉस किया तो नेक्स्ट टारगेट रहेगा three thousand four hundred forty four. So for us we are giving a long term target for this one, anyway between one year to eighteen months timeline it should cross around three four four four. तो ये हमारा टारगेट है तीन हजार चार सौ चौवालीस का। एक साल के अंदर ये टारगेट आपको मिलना चाहिए। काफी अच्छी कंपनी है, हो सकता है अभी थोड़ा नमी रहे, इसलिए हम स्टैगर्ड मैनर में खरीदने के लिए बोल रहे हैं। दो हजार तीन सौ पचानवे और दो हजार दो सौ बाईस के आसपास यहाँ पर। अच्छी बात है। आपको अगर कोई क्वेश्चन है तो कमेंट में डालिएगा, और अगर आपके पास कोई भी एक्शन है या कोई रिक्वेस्ट है तो हम we are more than happy to honour that one. चलिए आज के लिए अभी के लिए इतना ही। मैं उम्मीद करता हूं आप सीख रहे हैं और पैसा भी कमा रहे हैं। धन्यवाद। Good luck, bye.